नमस्कार स्वागत है आपका प्राइम डिबेट में बच्चों को पिटाई से बचाने के लिए देश में नया कानून लाने की तैयारी की जारी है केंद्रिय महिला और बाल विकास मंत्री मेनिका गांधी ने संसद में ये जानकारी दी है कि जिवनाईल जस्टिस एक्ट केर और प्रोटेक्शन और चिल्डरन बिल 2014 का ड्राफ्ट बना लिया गया है जिसमें शारीरिक दंड को अपराध माना गया है और इस अपराध के दोश लाने जा रही है जिसके तहट अगर माता पिता अध्यापक या फिर रिश्टतरार उनकी पिटाई करते पकड़े जाते हैं तो उन्हें जेल की हवा खानी बढ़ सकती है बच्चों की पिटाई के दोशियों को पांच साल तक की सजा का प्रावधान किया जा रहा है केंद्र सरकार जुवनाइल जिस्टिस एक्ट 2000 की जगा नए खानून पर काम कर रही है नया खानून जुवनाइल जिस्टिस केर एंड प्रिटक्शन ऑफ चिल्डरन बिल 2014 पेश किये जाने की तयारी चल रही है नए खानून को बच्चों कैधिकारों और अंतराश्ट्रे खानूनो नए प्रावधानों के तहट शारीरिक दंड को अपराध माना जाएगा इस बिल को कैबनेट की मनजूरी के बाद संसत में पेश किया जाएगा अगर बिल पास हो जाता है तो भारत दुनिया के ऐसे 40 देशों में शुमार हो जाएगा जहां बच्चों को शारीरिक दंड दे की नाम मना है पहली बार शारीरिक दंड देने के दोशी पाय जाने पर जुर्माना और छे महीने की सजा और दूसरी बार दोशी पाय जाने पर 5 साल तक की सजा हो सकती है तो बच्चों को पिटाई से रोकने वाले नए खानून का क्या असर होगा देश में इस पर चर्चा के लिए स्टूडियो में मौजूद है हमारे आज के महमान सबसे पहले परिच्छे करवा देते हैं हमारे साथ है स्वर्ण सिंग कंबोज जो की अध्यापक है हमारे साथ ह जो की मनुच चिकिसक है साथी सुधर्शन ठाकुर जी है कानून के जानकार है बहुत बश्चुक्रिया महमानों का चर्चा में शामिल होने के लिए शुरुवात आपसे करते हैं कंबोज जी आपको क्या लगता है क्योंकि आप एक अध्यापक है इस कानून का सबसे ज़्य कानून आ जाएगा तो स्कूलों में जो सिस्टम है वो बदल जाएगा बच्चों को फिर मार धार की जग़ा प्यार से जादा समझाया जाएगा तेखो जिसका कोई असर नहीं होगा अब भी जो टीचर्स हैं उनको कठनाई का सामना करना पड़ रहे हैं मार वो नहीं सकते और उल्टा क्या है मैं तो यह कह रहा हूँ यह जो ला आया है जो बच्चे यह वो टीचर को मारने लगे उनके ओपर तो कोई ला नहीं बना इस तरह की अलिशासम भी जाएगा तो अगर बच्चों के मन में डर ही नहीं रहेगा और टीचर भी क्या था एक मेने के बाद पे पोगड़ जाने दो कोई दूसरा थिंड क्रुडा नहीं है अगर पणिश्मेंट आने चाहते हैं तो पिटाएं क्यों जरूरि क्या होगा को खड़ दो क्रुडा इसक को सबना सकते आगा सकते कोई माशलम में चेकर इसको नहीं अलगा सकते तो यह तो तो सरकार ही पता है ना कि दंड आप इस तरिके से दे सकते हैं आप एक पीचर के पास इतना टाइम तो है नहीं कि बच्चे को समझाता रहे हैं और जैसे अभी कॉंसलर को कॉंसलिंग करते देखें उनको पीरड दे जाते हैं तो सिर्फ एक खाना पूर्ती की है सरकार ने और यह है कि हाथ बांदी है एक मिडल जो मिडल तबका है ना मिडल तब यह कानून आ जाएगा तो अध्यापक जो पहले से परिशान है उनके हाथ और भी सक्त कर द जाएंगे और आप देखेंगे कि ऐसा महल बनेगा कि अध्यापकों को ही मार खानी बढ़े जाए निशासन हींता की कमी बच्चों में देखी जाए निता जी आपको क्या लगता है आप भी दो बच्चों की माहें आपको लगता है कि पिटाई ही एक मातर ऐसा तरीका है जि तो अगर हम बच्चे की घर में जैसे पेरेंट्स अगर मार पिटाई करते हैं तो बच्चों में एक आक्रोश आता है और जिससे यकीनन बच्चे की और माबाप की दूरियां बढ़ती है जिसका लॉंग टर्म में जाके बैड इफेक्ट आएगा और इसी तरह से स्कूल में अजिए अब मैं कहूं तो हमारे समाज का जो आज के दिन जो इतनी फास्ट लाइफ है तो उसका एफेक्ट कहीं न कहीं हमारे काम पे भी पढ़ता है जिव जो टीचर घर से गया है कई बार वो घर से अपनी समझ्याओं से इतना फरस्टेट है कि वो स्कूल में जाके उसको अपनी फरस्टेशन उतारने के लिए अब मिल जाता है तो अपना सारा गुस्सा उस पर निकाल देते हैं कई बार बच्चे का कुसूर होता है और कई बार बेक शूरूर की जाधा मिल जाते हैं कई आधे कि बहुत धरी ऐसे समझ के और बच्चों का भविश्य देखते डॉक्टर आप से जाना चाहेंगे कि आपके पास कई तरह के पेशन भी आते होंगे बच्चे जो कि छोटी उम्र के होते हैं ना समझ होती है उनका रिष्टा बहतर बन सके इसके लिए जरूरी नहीं है कि हम बच्चों को मारे ना बलकि प्यार से समझाएं कि क्या इससे एक गंट होता है टाइम आउट कि बच्चा कोई श्राइद कर रहा है तो ऊसको ने में खड़होगे सो पांच मिनट के लिए तो जनली जैसे अगर 7 साल का बच्चा है तो 7 मिनिट पांच साल का बच्चा तो 5 मिनिट ये रूल ओफ थाम होता है तो उसको काओ कि उसमें आपने किलोने से नहीं खेलना एक कमरे में और उसको पता होना चाहिए कि दंड आपको किस लिए मिल रहा है ये नहीं कि उसको ऐसे पता ही नहीं होना चाहिए इसके लिए चायड रीरिंग प्रैक्टिस घरों में होती है जनरेशन से हो रही है इंडियन समाज में इसको पब्लिक कानून को सही नहीं मान जाए ना कानून बड़ा रिग्रेसिव कानून है कि आप दंड दे रहे हैं अब आप देखो बच्चे की परवरिश आप करना चाहते हैं अब करते हैं कि मिनिस्ट्री ओफ चाइल्ड वेलफेर तो वेलफेर क्या हुआ उसके पैरेंट्स को तो वहां डाल दिया अब भार के कंट्रीज में अगर कोई अग्रेसिव मदर होती जैसे स्वीडन में इंग्लेंड में तो उसको फॉस् अग्रेसिव है और वह बच्चों को मारती है तो क्या सरकार यह बिल्कुल नहीं सोचेगी कि बच्चे की देखभाल कौन करेगा देखे जब तक deterrent can年 नहीं होवा हमारे पास तो इसका इम्πलिमेंट कैसे करेंगे बच्चे कहां से सीखते है यह जो वाईलेंस है इनकरेजिंग जु वाईलेंस होता है यह बच्चे तू आउट ओफ त्री जो बच्चा है, वो फिजिकल अभूसड होता है. चाहे वो सरकारी स्कूल में हो, चाहे वो चाहे घर में हो. यह कानून जरूरी है, खासकर करके इंडिया में. जब हम भार देखते हैं हम हमेशा देखते हैं अमरीका में किनेडा में यह धृत आपस बचों काम करते हैं पर कि यह भारत में ऐसा पॉसिबल है जहां पर बच्चा है जिसका पालां पॉशन से परिवार में होता किसी चीज़ को पता नहीं तब तक कैसे होगा अब नेक जो रिक्मेंडेशन दिय था सारे चीफ सेक्रेटरी को दिया था उसके बाद HRD ने भी सारे Chief Secretaries को दिया और Right to Education Bill में आप बच्चे की पिटाई नहीं कर सकते हैं अगर किसी टीचर ने भी किसी प्रकार का पिटाई की तो वो डिस्सिप्लिनर एक्शन होगा उसके अगेस्ट लेकिन जो नए कानून के साब से वो थोड़ा सा बहार निकलता है वो घर तक पहुंचता है रिमार्ड होम्स वे पोटेंगे कि ऐसा नहीं है जब हम भी छोटे-छोटे थे तो पढ़ाई करने जाते थे जो टीचर हमें जादा स्नेह देता था हम उसकी बात जादा मानते थे त पढ़ाई कर के जाता है तो बच्च कोई असा दिपरेशों भी होत शुचैंघ निकलाता है खील से थे गुर वो निसक्ता है जिसकी संस्कृति ऐसी है कि भगवाल से भी पहले गुरु को स्थान दिया गया है ऐसे में गुरु को बाह्ट कितना सही है देखो बच्चे आधा टाइम घर में बिताते हैं और आधा टाइम स्कूल में तो और इतना ही वो माबाप से सीखेंगे इतना ही वो टीचर से तो अगर हम बच्चे का उजबल भविश्य चाहते हैं तो दोनों को संतुलित होके व्यभार करने की अती जरूरी है मतलब कि दो तो उसके उपर उसके साइकोलोजिकल इफेक्ट भी पढ़ते हैं जिसे वो इमोशनली वीक है और जब भी कोई सिच्वेशन आएगी तो वो अपने आपको अड़्जेस्ट नहीं कर पाएगा और उसका जो व्यभार होना चाहिए निखर क्याना चाहिए जो उसकी प्रोग् कानुन अच्छा है पर इसके इंप्लिमेंटेशन के लिए हमें वह माहौल भी चाहिए अगर बच्चे को घर में हराश किया जा रहा है तो उसको उसके अच्छा माहौल हम कहा देंगे तो इसके निखर को पहले से काफी करनी पड़ेगी आम तो पर देखा जाता है कि जब ब बात बाते गुसा होता है, और ज्यादा गुसायल रवय अपनाता है। तो डॉक्टर साब ऐसे बच्चे को कैसे ट्वीट किया जा रा सकते है। अच्छी पैरेंटिंग अच्छा उनी चाहिए पॉसितिव पैरेंटिंग होनी जा चाहिए जब ब lors में पॉजिए प्लाश करता है उसको प्रेस करूई जब दो कितने दिन लोग अपको ऀमने की संपी मोग ने innovatoreker, उसको कितने दिन उसका तर रहना हैं को लिए संप Tip नस्वा एमधेगा उसकी पनीश्मनेटी करना भी अचया है। ने पुरिशने हो जगे हैं वह आपक ग्रीशनी कुछसे है. दॉचरी सिंगा देन कल्चर में बच्चों का पालन बजुए होती है. चैल्ड़ोड इस बेस्ट ताइम सबसी अच्छा समय होता है लाइफ में वेस्टन कंट्री इंडियन कॉंट्रेक्स में चाल्ड़ोड में तो यह बलीफ है कि बच्चों में अलड़ी गुन होते हैं आपने यह निकालने होते हैं अच्छी तरह पाधन पोश्ण कर देखा को अच्छी फैमिलीज बेकडावन भी होते हैं और यह निकाल पैरेंट्स होते हैं विए और जो अच्छी तो दूसी बात कभूच थाएंट्स अच्छी तो यह इस वाइलनस इस निसीखते हैं अब हमारी गॉर्मेंट को देखो मतलब तो दुन गुर्ट एंड़ी पोड़ कि यह सब अलाओड है यह सब अगर पर जब अगर पूर से एक ब्लैंके और आजाता है यह खतम करते हैं सुदर्शन जी आपको क्या लगता है इस तरह से कह रहा है कि अच्छी पैरेंटिंग होनी चाहिए यह बहुत जरूरी भी है लेकिन हम बहुत कमी पाते हैं स्कूलों की बीच और जो साइक्याट्रिस्ट है उसके बीच में इस तरह की अरेंड्मिन गर्वर्मेंट अभी तक नहीं कर पाई है और वो सड़नली एक लॉल आ रही है और जो कि बहुत इस्ट्रिक्ट है अधिए सबसे पहले तो सुसाइटी को एजूटे करना पड़ेगा जो लोग जब तक आपके पास कोई डेटरेंट लोग ना हो अब यह ज़रूरी नहीं कि पेरेंट्स तक सीवीत है अब जो बच्चे बाहर दावा में काम करें बूसरे इंस्चूर्ट में काम कर रहें रिम स्कूल में तो आपके राइट टू एजूकेशन में कबर कर रहा है वो जरूर नहीं है तो अगर आप बच्चे को हाथ उंगली दिखाऊगे तो आपके अगेंस डिस्टिप्लिन रेक्शन होगा वो तो 2008 का कानून पर आ गया है तो यह जरूरी है आपको हम यह करेंगी सदर्शन जी चाहिए कि इस पहिस्टि में यह खानून असरदार साबित होगा स्कूलों में जो कि पहले से ही कम्यों से जूज रहे हैं खासकर जो सरकारी स्कूल है उस उस सिचुएशन में यह लाइन फोर्स कर दी जाती है तो फिर किस तरह की आपको दिक्कते होंगी और आ सब्सक्राइब करते हैं या कोई मेड घर में आती है वो जी ठीक उनके लिए लाओ जो है काफी बड़ा उनको फिर मतलब शोशन नहीं हो चाहिए का बच्चों का लेकिन स्कूल में तो ऐसा हो ही नी रहा अगर होता भी है तो अगले दिन ही उसको टर्मिनेट कर दिया जाता तो पहले डर के बठा है वो तो बच्चे को कहता तु मेरा बाप है तो कुछ लिखे ला ना लिखे ला तेरा काम तो मैं कर दूंगा जो मैं देखता हूं ने तो क्या उस गुरू की यह नहीं अच्छी जिश्चर नहीं होगा कि वो उस बच्चे को बुलाए और प्यार से सम कि अच्चे कुफेल हूए अब यह तो अफसरों को जानकारी है अब देखो एक एसी कमरे में बैठके लाब ना बड़ा असान है लेकर उसको इंपलिमेंट करना और स्कूलों तक बच्चों तक पहुंचाना यह बहुत कछिन काम है मेरे साफ से तो मैं तो अगरी निकरता है अब टीचर तो फर्स्टेट होके अरा घर से बच्चा भी तो आता है ना वही कभी चौक मारता है कि एक जो healthy mind है एक स्वस्त जो दिमाग है वही एक स्वस्त जो संदेश है वह सबने फैला सकता है नी देखो इस भी healthy mind की बाती इंती इस आर बड़ी प्रफेशनल थिंग्स बड़ी serious topics है जैसे मैं बताता हूँ अगर बनता है तो judge should at least for three chances send him for say 10 hours of counseling उसको movies दिखाते हैं बिठाके जैसे drunken के साथ ऐसी काते है drunk drivers जो accident करते है वेस्टन कंट्री में ऐसे दिखाते हैं कि इसी ने मारा और वो कितना उसकी विक्टम था उसको कितना hurt हुआ उसकी body दिखो कैसे है तो उससे एक पॉजिटिवनेस अप्ती है तो say 10 hours of counseling or five hours of counseling यह जुरूरी होना है चीज़ तो आपको लगता है कि कितने परिवार ऐसे होंगे जहां बच्चों को इतने प्यार उसने के साथ रखा जाता होगा। देखें बहुत हैं और मैं यह कहते हूं कि parents or teacher बच्चों के लिए role model है वो उन से ही सिखेंगे अगर parents बच्चों को मारते हैं तो वो अपने चोटे भाई भेहन को मारना शुरू कर देंगे घर से बहार जहां भी छोटे बच्चे दिखेंगे तो वो उनके उपर अपना हाथ उठाएंगे तो हर चीज का समाधान है कि हमें सबसे पहले तो अपने जो ड्यूटीज हैं अगर हम उसको निभाने की सोचेंगे तो हम हाथ उठाना भूल जाएंगे क्योंकि उसके लिए फिर हमें समय लगाने की जरूरत है पर वो टीचर जिसके पास 80 से जादा स्टूडेंट्स है एक क्लास में उसके पास वो समय कहा है तो सरकार को चाहिए कि सुईधाय उपलब् पिटाई के बच्चों तक एक मैसेज वो तो तब दूनेंगे ना जब उनको इस तरह की सुफधा है मुरे सुदर्शन जी आपको लगता है कि जो शिक्षा है देश में वो इस सिती में है कि इस तरह के खानून को बर्दाश कर सकता है क्योंकि जो हबारा एडूकेशन से सरकारी उनको भी दस तरह के दूसरे कामों में फसाद गया जाता है देखे एक तो जो हम बच्चों को देखते हैं सबसे जरूरी बात क्या है कि बच्चे में जब तक सेल्फ कॉंफिडेंस ना हो या कॉंफिडेंस अगर उसको हो अब स्कूल में जाके हर टीचर तो एक त बीच में कुछ होते हैं जैसे पी टी आई हो गए वह सव बच्चों के सामने आपकी वहां पर डंडे मार देंगे बॉनिंग अस्विली में तो बच्चे का एक जो साइकोलेजिकल डेमेज वह एक तो क्या एक डंडे से कुछ नहीं होगा लेकिन इतने बच्चों के सामने ज बात लाएं तो ज्यादा बहतर होगा तो तक शायद हम अपने एड़केशन सिस्टेम में सुधार कर लें जो कानून को सपोर्ट कर देखे अभी मैं कह रहा था कि यूएन में जो है इंडिया एक सिगनेटरी है तो यूनाटी ने ने 120 कंट्री को रिकमेंड किया हुआ है कि आप इसको उठाई इस कानून को लई अभी तक 38-40 कंट्री इसके सिगनेटरी है तो होना चाहिए क्योंकि हमें भी साथ साथ चलना है जैसे वेस्टरन कंट्री के हम बात करते हैं तो हमें भी फोलो करना चाहिए जी कंबो साब जिस तरह से आप इस प्रफेशन में हैं आप पढ़ाते रहे हैं जो छोटी उमर की बच्चों की क्लासे में कोई एक ऐसा क्लास भी ऑगनाइस की जाती है जिसमें बच्चों को मैंटली या जिकिसी है तो और पर कुछ समझा जिससे इन्होंने का कि वह सर्फ नियम बना दिया गया इसलिए खाना पूर्ती हो जाती है उन जहां पर सो बच्चा कड़ा है उसके सामने उसको पनिश्मेंट दी वह फिर बेस्ती मसूस करता है या सुसाइड करता है ठीक उस मामले में ठीक हम भी अगर बच्चा शरारत करता है उसको ले जाते थोड़ा बाहर प्यार से समझा देते हैं और समझता भी है वह यह बात सुसाइटी को चेंज करने का हमारा एक नजरिया होना चाहिए कनून तो एक डर है कि हा कनून मैं ऐसा करूंगा जो फर्स्टेट लोग हो मारना छोड़ देंगे या फर पढ़ाना छोड़ देंगे लेकिन जो चीजें प्राइवेट स्कूल में होती है बच्चों की कोई मतल एक नजर्च करने जाते है आप जो प्रखोस्टति पने घना कूसे आपको पता होगा है कि यहां म성 लुझ बादा प्रॉब्लम्स फोटी जो बादें साथिटी आपके नी बैठाते हैं तीचर की बात में नी मानेंगे, गुमेंगे ऐ क्लास में, तो जंडी क्या होते हैं, अच्छरी आपके नीकल नीकल जाया इसके लिए इसके लिए यूनिट प्रॉफर ट्रीमेंट, कुसी का प्रिफिक के हमारे पास आते हैं हम लोग देख रहे हैं हम आते हैं स्कुल से ऑच पाते हैं रहीं रफ़ी कोई बदन भी डिवाधी तर मेहनों नहीं पाता है। स्वस्त विचारों वाली हो, इसलिए उनके पालन पोशन में हमें भी स्वस्त माल सकता से काम लेना चाहिए, ना कि उनकी निर्मम पिटाई उन्हें एक अच्छा नागरिक बना सकती है, फिलार प्लाइम ड्रिवेट में बस अतना ही, नमस्कार. जुड़े रहो दिन रात.